हलो मैं हूँ रेखा यादव और आप देख रहे हैं बोल्ड स्काई गर्मिया आ गई है और पसीने की प्रॉब्लम हर किसी को होती है जिससे बचने के लिए हम पॉफ्यूम और डियो का यूज करते हैं लेकिन वो भी जादा देट तक टिकती नहीं चाहे कितने भी महंगे पॉफ्यूम या डियो खरीद ले कुछ मिंटों में ही वो गायब हो जाते हैं लेकिन आपको पता है कि ऐसा क्यूं होता है ऐसा इसलिए क्योंकि हम उसे सही तरीके से लगाते नहीं है तो चलिए आज मैं आपको कुछ ऐसे टिप्स बताती हूँ जिससे आपके परफ्यूम लॉंग लास्टिंग रहेंगे सबसे पहला टिप्स यह है कि जब भी आप परफ्यूम खरीदने जाएं तो मौसम का खयाल रखें अगर ठंड है तो इस स्ट्रॉंग खुश्बू वाली परफ्यूम को खरीदे और अगर गर्मी है तो हलकी और भी निखुश्बू वाली जब भी परफ्यूम खरीद कर लाएं तो उसे यूही न रख दे क्योंकि जादा धूप और जादा यूमिडिटी में वो खराब हो जाते हैं साथी उनकी जो खुश्बू होती है वो बदल जाती है तो उसे नॉर्मल टेंप्रेश्चर पर ही रखें डियो या परफ्यूम को कभी भी कपड़ो या जोलरी पर नहीं लगाना चाहिए कई लोग होते हैं जो से अपने कपड़ों पर लगा लेते हैं इससे कपड़े तो खराब होती ही हैं साथी डियो भी जादा देर तक नहीं रहते इसलिए इन्हें कभी भी कपड़ों और जुलरी पर ना लगाए अगर आप चाहती हैं कि आपका पर्फियूम या डियो लंबे समय तक टिके रहे तो इसे शरील के गरम हिस्से पर लगाए जैसे कि कान के पीछे गर्दन पर, कोहनियों पर और कलाई पर या फिर घुटनों के पीछे इन जगों पर पर्फियूम लगाने पर ये लंबे समय तक टिके रहते हैं लेकिन इन्हें लगाने का भी तरीका होता है किसी भी पर्फियूम या डियो को अप्लाई करने से पहले वहाँ पर मॉस्चेराइजर लगा ले अगर मॉस्चे Рाइजर ना हो तो आप पेट्रोलियम जेली लगा सकते हैं क्योंकि मॉश्चेर रहने पर पर्फियूम जाधा देडर तक टिका रहता है तो हम इसे कलाई पर अप्लाई करके दिखाते हैं, tough मैं इसे आपको अपने कलाई पर अप्लाई करके दिखाती हुँ जैसे कि पहले हमने मंस्चर राइजर लगा लिया कलाई पर जब मौश्टर राइजर अच्छे से अपलाई हो जाए तो इस पर अपना डियो या पर्फियूम लगाए इसके खुश्बू जादा देर तक तिकी रहती है कलाई पर जब भी पर्फियूम लगाए उसे रगड़े नहीं बहुत लोगों की आदत होती है कि वो कलाई पर पर्फियूम लगाने के बाद उसे रगड़ लेते हैं ऐसे में खुश्बू चली जाती है तो पर्फियूम सीधे लगाए और उसे वैसी ही छोड़ दे I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा हेल्थ, ब्यूटी, फैशन और लाइफस्टाइल से जुड़े तमाम इंफर्मिशन के लिए देखते रहे है बोल्ड स्काई और हमें लाइक और सब्सक्राइब करना नहीं भूलिए